नक्सलवाडी युनाइटेट क्लब मा आजा नक्सलवाडी ब्यावसे समिती औनी नक्सलवाडी डिस्टिब्यूटर एसोशेशन को तत्वधान मा रक्तदान सिवीर साते निशुलका स्वास्ता जांच सिवीर को आया जना गरियो उक्ता सिवीर मा एकसेवन दा बेसी युनिट ब्लोट संग्रागरे भनी बियान देखिने लगातार पानी परेको कारान ले धेराई जस्ता डोनर हरू आउना नसके काद नक्सलवाडी ब्यावसे समिती का साधरान संपाधक धन्मेंद्र पाठक जनावचन उक्ता संग्रागरे को ब्लोट सिल्गुली तराई लाइन्स ब्लोट बैंक साताई उतरबंगल मेडिकल ब्लोट बैंक मा जमागरी ने थाप जानकारी दिये दिस्टिबिटर आसेशेशेशेन आच्केट डेटे एक्संग शतरोटा जागा एक क्याम किन्तुनारा कोर्छेन तो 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 शत्ती प्रसंग्शनी उद्धक आमरा खुब भालोग्दक आमरा चाई यही समय ता जेतो आपन डेंगुर प्रभावा बार्शे मासा बाईत रोगेर कोपो द्रप्ता इसमय ता अनिक बेशी होया सेजोन न किन्तु आर रखतेर क्राइसिस हो इसमय तो खुब भाई तो यही उद्धक्ता शत्ती आमरा साधुबाद जानाई एबंग धन्न बाद जानाई वैपसाइच शमीती आमरा अमादे डिस्ट्रिबीटर आइसेशेशेशेशने शकल सदु सदु सदेर जादे निराल सदु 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 सदंु सदु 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 अजा शनुर्ण बादे डिस्टि आठनाई अ अब आप परोबुर्ती बच्षत थेके, आम रहो 100% सहाज़ीक ते करव उना धर कासे थेके, आरो अरो अरो आकारे ब्लाद प्रोरशन क्याम गुलो करवो, यह वो शुदो नक्साल भरिमें आमादर फोत्तेक्ता जागाएकेंदो, सबाके भोल्ची सबार अद्देशों कुछ से जुरे के हम गुलोगों के लिए, आज मौसम काफी खराब था, फिर भी हम लोगों ने 50 प्लस ब्लड यूनिट का कलेक्शन किया है, यह प्रोडाम हम लोग का कल भी चलेगा, 14th को और 15th को भी चलेगा, 14th को हमारा प्रोडाम सिलिगोरी मावी रस्तान में हैं, और 15 को हमारा प्रोडाम हिलकट रोड वे हैं, और इसके साथ हम लोग से ब्लड डोनिशन केम्पनी कर रहे हैं, साथ में हेल्थ चेक अप केम्प भी हो रहा है, आज भी कम से कम 200 लोगों ने अपना हेल्थ चेक अप यहाँ पे करवाया है, और कल और 15th को रहेगा, जहां पे हम ल हम लोगों ने किया है, और 15th को हम लोगों ने लाइन्स कलब के प्रसादम का योजन किया है, जिसमें 300 से ज्यादा लोग लाबानवीत होंगे, और पंदर को अपना खिच्री का भी प्रोडाम है, हिलके ट्रोड पे, जहां पे हम लोगों का टर्गेट है, पंदर से 2000 लोगो का हम लोग खिलाएंगे, अज्या लोगों को क्या मैसस देना चाहेंगे की रक्तदान देना चाहिए इसके लिए, रक्तदान हमारी नजर में किसी भी मनुस्य के लिए रक्त से महत्कुन दान हो नहीं सकता है, रक्तदान महादान है, और यह ऐसा स्रोथ है कि जितना अपने देंगे, सामने वाले को उतनी ज्यादा मदद मिलेगी, और इंडिया में जो अपने मामारी आती है, डेंगू है, किसी ना किसी कारण से, बलट की सोटेज के कारण, लाखों लोगों को अपना जीवन खोना पड़ता है, तो हमारी प्रैलिटी लिस्ट में है, और हमारे को ज़्यादा से ज़्यादा यूनिट कलेक्ट करनी है, हमें लाइन्स का सपोर्ट भी है, जिसकारण से हम इतना काम कर पा रहे हैं, मैं लाइन्स कलब ऑफ सिलिगोरी टेक्स्टाइल्स का प्रेसिडेंट हूँ, और हम लोग ये सारी सेवाई लाइन्स के सहयोग से साल भड चलाएंगे, और यहां पर नकसलबारी में आकर यहां की वेबसाई समीती और डिस्ट्रिबूटर असोसियेशन से हमें बहुत ज़्यादा सहयोग मिला है, आगे भी हम इनके साथ में कोलाबरेशन में बहुत सारे प्रोडाम करेंगे, मेरा नाम विवेक मोर है, आज का जो प संगठन अपना सोल रूप से जो काम करते हैं, सबको इनभाइट किया गया और सबको ही बहुत हेल्प कर रहा है, हम जो हेल्पिंग जो संगठन से सबका नाम नहीं बोल रहा है, क्योंकि बाइसन किसी का एक छूट जाएगा तो फिर वो तिक नहीं हिर लाएगा, इसलिए ज लोग नहीं पहुंच पाएं वो टार्गेट लेकिन अभी 110 के आसपास में वो चल रहा है, और कुछ देर होगा, वो 120-30 के आसपास पहुंचा है, अच्छा, लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे, ब्लोट डोने करना चाहिए इस बारे लिए, बिल्कुल करना चाहिए, अच्छा एक एक्जांपल दे रहा है, मेरी बेटी अजदी पहली बार, तो वो जब 16 साल की थी, तो ब्लट डोनेशन क्या है पोगा था, आई ती उससे में देने का मन था, लेकिन क्योंकि 16 साल की थी, तो नहीं दे सकती थी, तो आठरा साल हुआ, तो उसका ये मक्सद है कि मेरा ब्लट डोनेशन हम बिफोर बोटर कार्ट बनाएंगे, मतलब बोटर कार्ट मेरा बोटर लिश्ट पर नाम उड़ेगा, उसके पहले मैं 18 साल होने के से ब्लट देना चाहिए, और ये ब्लट देने से एक तो आप हिल्प कर रहे है, कोई भी किसी का बच्चा, जो कि कई होस्पिटल में पढ़ा हुआ है और ब्लट उसको चाहिए, और माली जी आपका दिया हुआ ब्लट यदि वो उसके सरीर में जा रहा है और बच्चा बचता है, काल को जाके भारतवस का एक प्रदान मंदिर भी बन सकता है, तो वो परिवार, जो परिवार में वो बच्चा क लुघ का एहमियत है, उसको जो ब्लट मिला, उसका कीमत आप तरह समझे, तो आपका बलट जो दिया हुआ आज का बलट है, वो बलट आपका बच्चा को बचा सकता है, तो बहुत महतुआ है, प्लस इसके साथ-साथ ये पवित्र एकदान भी है, इसके चाहाँ जो भी प्रिफाइड होता है यह सब बहुत सारा चाहतरब से बलड देना जो है बहुत अच्छा है सब भी को अठारा साल होने के बाद में तिन मेना के अंतर अंतर में बलड देना चीए अपना धर्मेंद्र पाथक मैं साधावन सब पाथक नक्षाल रिबेस्टेशन भी तो